नमस्कार, मैं हूं संगीता राय। Purvanchal Express News के इस वेब पोर्टल में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता राम सकल यादव की यह विशेष रिपोर्ट।
Azamgarh जिले में पिछले 24 घंटे से लगातार हो रही बारिश अब आफत बन गई है। बारिश के कारण मेहनगर थाना क्षेत्र के भिटकासो गांव में कच्चा मकान गिर गया, जिससे मलबे में दबकर पिता पुत्र की दर्दनाक मौत हो गई, जबकि उनकी पत्नी गंभीर रूप से घायल हो गई, जिसे तत्काल अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मेहनगर थाना क्षेत्र के भिटकासो गांव निवासी 60 वर्षीय जयप्रकाश पांडे का कच्चा मकान था। शुक्रवार रात में परिवार के लोग इसी मकान में सो रहे थे। जयप्रकाश के साथ उसका 22 वर्षीय बेटा विकास पांडे भी सो रहा था। शनिवार सुबह अचानक मकान ढह गया। पिता पुत्र मलबे में दब गए। मकान गिरते ही चीख पुकार मचने से हड़कंप मच गया। आनन फानन पर मौके पर जुटे ग्रामीण एकजुट होकर मलबा हटाने में जुट गए। जब तक पिता पुत्र को मलबे से बाहर निकाला जाता, तब तक दोनों की मौत हो चुकी थी। ग्रामीणों की सूचना पर पहुंची पुलिस ने दोनों के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
वही रात को लोग सोए थे, कच्चा मकान था और सुबह भोर में 5:30 बजे करीब दीवार गिरने की आवाज़ आई, तो हम लोग घर के बगल में थे, दौड़ कर गए और लगभग बड़ी मशक्क़त के बाद 1 घंटे तक हम लोग बॉडी को अपने कब्जे में लिए। तब तक फिर लेकर भागे। शंभूनगर मार्केट है एक हमारे यहाँ, तो वहाँ पे डॉक्टर ने बोल दिया कि लेके जाइए आगे। फिर उसके बाद यहाँ पे मेहनगर आने के बाद कम से कम 45 मिनट हम लोग वेट किए, कोई डॉक्टर नहीं आया मेहनगर में। फिर उसके बाद आई एक डॉक्टर आई तो क्या कहते हैं कि वो बोल दिए कि दोनों लोग डेड हो चुके हैं।
कोई शासन की तरफ से आया था, मतलब एसडीएम वगैरह?
एसडीएम आई थी और घर पे भी गई थी,
क्या कहें?
एसएचओ साहब भी, सभी लोग गए थे घर पे। लेकिन अब देखिए आगे की कार्रवाई किए हैं लोग, क्या प्रॉफिट मिलता है नहीं, क्या रिस्पांस मिलता है।
आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए।